दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने mobile से aadhar card kaise download कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, आप लोग बहुत ही आसानी से अपने mobile फ़ोन से aadhar card download कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, हम लोग बिना टाइम गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट कर लेना, ताकि आप लोगों को हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप लोगों को अपने mobile से aadhar card download करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को अपने mobile के क्रोम ब्राउज़र में चले जाना है। क्रोम ब्राउज़र में जाने के बाद आप लोगों को यहाँ सर्च वाले में क्लिक कर देना है और आप लोगों को सर्च करना है U I D A I. Search करना है U I D A I. Search करने के बाद आप लोगों को यहाँ पहला वाला साइड में क्लिक कर देना है। देख सकते हैं लिखा हुआ है U I D A I, तो आप लोगों को पहला वाला साइड में क्लिक कर देना है। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा, तो आप लोगों को अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ। लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो है साइड ओपन हो जाएगा दोस्तों। साइड ओपन होने के बाद आप लोगों को स्क्रॉल करके नीचे का तरफ आना है। नीचे का तरफ आने के बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है download aadhaar, तो आप लोगों को यहाँ download aadhaar में क्लिक कर देना है। download aadhaar में क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है कुछ इस टाइप का इंटर, तो आप लोगों को यहाँ download aadhaar में क्लिक कर देना है। इसमें download aadhaar में क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों को ऊपर में सबसे पहले aadhar card सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे अपना aadhar card नंबर डाल देना है दोस्तों। जो भी आप लोगों का aadhar card में नंबर है बारह डिजिट का, तो आप लोगों को यहाँ पे अपना aadhar card का नंबर डाल देना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे अपना aadhar card का नंबर डाल देते हैं दोस्तों। तो aadhar card का नंबर डालने के बाद आप लोगों को यहाँ पे कैप्चा डाल देना है। सेम टू सेम जैसे ही डाला हुआ है उसी तरह से आप लोगों को यहाँ पे कैप्चा डाल देना है, कैप्चा इंटर कर देना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे पहले कैप्चा इंटर कर देते हैं। तो कैप्चा डालने के बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ जो है सेंड ओटीपी में क्लिक कर देना है। दोस्तों आप लोगों के aadhar card में जो भी mobile नंबर रजिस्टर होगा उसी mobile नंबर में एक ओटीपी आएगा। जैसे ही आप लोग यहाँ सेंड ओटीपी में क्लिक करेंगे तो सेंड ओटीपी में क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है आप लोगों के aadhar card में जो नंबर रजिस्टर होगा दोस्तों उसमें एक ओटीपी आएगा। आप लोगों को यहाँ पे ओटीपी डाल देना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे ओटीपी डाल देते हैं। दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे ओटीपी डालने के बाद वेरीफाई एंड download में क्लिक कर देना है। वेरीफाई एंड download में जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे दोस्तों तो आप लोगों का आधार कार्ड जो है डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद जो है यहाँ पे आप लोगों का आधार कार्ड में पासवर्ड मांगेगा दोस्तों। तो आप लोगों को पासवर्ड में डालना है अपने नाम का फोर लेटर डाल देना है दोस्तों, और कैपिटल में डालना है। जैसे कि मेरा नाम विजय है तो मैं यहाँ पे वी आई जे ए डाल देता हूँ। ओनली अपने नाम का फोर लेटर डालना है और वो भी कैपिटल में। फोर लेटर डालने के बाद आप लोगों को अपना जो है डेट ऑफ बर्थ का ईस्वी डाल देना है। कितने ईस्वी में आपका जन्म हुआ है वो आप लोगों को यहाँ पे डाल देना है दोस्तों। उसके बाद ओपन में क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग जो है अपना नाम का फोर लेटर और अपना डेट ऑफ बर्थ का ईस्वी डालेंगे तो यहाँ पे जो है आधार कार्ड का पीडीएफ फाइल ओपन हो जाएगा दोस्तों। ओपन होने के बाद आप लोग देख सकते हैं ये आप लोगों के mobile में डाउनलोड हो गया है। आप लोग इसी तरह से अपने mobile फ़ोन से अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों आसानी से।